हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल LearningNeed पर। और जैसा कि आपको पता है कि डेली सुबह 10 बजे की आपकी जो क्लास है वो इंग्लिश की है और बहुत जल्दी एक आपके लिए गुड न्यूज़ है कि हिंदी और संस्कृत की भी क्लास शुरू होने वाली है। तो यहाँ पे देखते हैं कुछ प्रश्न जो कि पूरे एक्सप्लेनेशन के साथ होता है और मुझे बहुत खुशी भी हो रही है ये जान के कि अब धीरे-धीरे आपके अंदर इम्प्रूवमेंट आने लगी है, क्योंकि आपके कमेंट्स देखते हैं तो, अ, अच्छा लगता है कि आपके अंदर इम्प्रूवमेंट हो रही है। खैर चलिए स्टार्ट करेंगे आज का सेशन। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करके थोड़ा सा सपोर्ट कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो वीडियो देखने के बाद प्लीज़ लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। तो आज का जो पहला प्रश्न है वो है why will he not have run a race. इसे पैसिव वॉइस में बदलना है। Why will he not have run a race. अब ध्यान दीजिएगा कि ये प्रश्न जो है आपका उसमें विल लगा है, हैव भी लगा हुआ है। ये सारी चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बताइए कि इसका पैसिव वॉइस क्या होगा। Why will a race not have been run by him? Why will a race not had been run by him? दोनों सही है या इनमें से कोई सही नहीं है? फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे क्योंकि देखिए विल लगा है और हैव भी लगा है, तो जब हैव होता है तो have been हो जाता है, ये आपको बहुत अच्छे से पता ही है। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। Why will a race not have been run by him. Phrase ring up का मतलब क्या होता है? किसी अगर सेंटेंस में आपको ये फ्रेज देखने को मिले रिंग अप, इसका अर्थ क्या होगा? टेलीफोन समबडी यानी किसी को फ़ोन लगाना, इम्प्रूव करना, चेस करना किसी को, या फिर डिमोलिश करना। तो सही आंसर यहाँ पे जो हो जाता है वो हो जाएगा आपका option number A, telephone somebody, किसी को फ़ोन लगाना मतलब रिंग करना, रिंग अप यूज़ करते हैं हम फ्रेज को। इन रिगार्ड टू, इस फ्रेज का अर्थ क्या होगा? See, in connection with, in ratio, या फिर इनमें से कोई नहीं। अच्छा एक चीज़ और है, फ्रेज क्यों देते हैं? पहली बात वर्ड पावर स्ट्रांग होती है, दूसरी बात फ्रेजेस बहुत सारे, क्योंकि बहुत सारे होते हैं और सब में माइनर माइनर डिफरेंस होते हैं, ये आपके क्लियर होते हैं। तीसरी बात, ये फ्रेजेस जब आप, अ, कंप्रेशन सॉल्व करेंगे, जब आप अनसीन पैसेज सॉल्व करते हैं, वहाँ पे सेंटेंसेस में आपको ये देखने को मिल जाता है। तो ये देखने में लगता है कि इसका अर्थ कुछ और होगा, पर इसका अर्थ कुछ अलग हो निकलता है फ्रेजेस का। तो इस वजह से आप सेंटेंस को, उस आपके जो भी, जो भी आपका एक पैराग्राफ दिया है उसका अर्थ आप सही समझ पाएंगे और सही उत्तर दे पाएंगे। तो कई फ़ायदे हो जाते हैं फ्रेजेस पढ़ने के। इन रिगार्ड टू का इसका मीन्स हो जाएगा इन कनेक्शन विथ, यानी किसी से संबंधित। ऐश, she is ruined, assertive में चेंज करना है। अभी आप देख रहे हैं एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है, इसे चेंज करिए असर्टिव में, या जिसको आप अफर्मेटिव कहते हैं basically. She ruined everything, she is ruined, it was sad that she was ruined, it is sad that she is ruined. अब देखिए क्या लगना चाहिए यहाँ पे।
तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है, क्योंकि हमें क्या है, टेंस चेंज नहीं करना है, हमें मीनिंग चेंज नहीं करनी है, तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी सही होगा, इट इज़ सैड। ये ये वर्ड जो है ये आपका एक इंटरजेक्शन है जो कि किसी न किसी क्या कह सकते हैं कि दुख को दर्शा रहा है, तो इस वजह से सैड यहाँ पे एक्स्ट्रा ऐड कर दिया हमने ताकि पता चल पाए असर्टिव सेंटेंस में भी हम ये दर्शा सके कि ये जो बोला गया है वो दुख के साथ बोला गया है, इस पर दुख प्रकट किया गया है, इसलिए हमें सैड ऐड करना पड़ा, इट इज़ सैड ऐड करना पड़ा। फिर दैट के बाद बेसिकली ये जो हमारा सेंटेंस था वही हमने लिख दिया, यानी सिर्फ इस इंटरजेक्शन की जगह हमें ये लगाना पड़ा। एंटोनीम ऑफ बताना है आपको मैलेवोलेंट का, या फिर स्पेस हो गया है, स्पेस नहीं होगा, मैलिवोलेंट का आपको एंटोनीम बताना है। बहुत आसान है क्योंकि ये साफ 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 दिख रहा है सामने, एकदम मिलता जुलता है भी, ठीक है। बेनेवोलेंट ये इसका सही आंसर हो जाता है। अच्छा, एंटोनिम वगैरह में कुछ होता है ना कि कुछ देख के ही समझ में आ जाता है कि यही वाला होगा, कुछ में तो आपके प्रीफिक्स ऐड हो जाते हैं, एंटोनिम बन जाता है, वो भी काफ़ी ईजी हो जाता है। ओके, एग्रीवेट का सिनोनिम यानी समानार्थी क्या होगा? Intensify, envious, gracious, corporal. Aggravate, aggravate का सिनोनिम क्या होगा? तो इसका सही जो समानार्थी हो जाता है वो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, इंटेंसिफाई, क्योंकि इसका अर्थ होता है भड़काना या बढ़ाना, किसी चीज़ को बढ़ा देना, ठीक है। तो ये दोनों का ही सेम मीनिंग निकलता है, इस वजह से इसका सिनोनिम होता है इंटेंसिफाई। सिनोनिम मतलब समानार्थी शब्द। One word for a person who is skilled in many languages, एक व्यक्ति जिसको कई सारी भाषाएं आती हो, कई सारी भाषाओं में निपुण हो, क्या कहलाता है? ओके, सारे ऑप्शन आपके सामने हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पे बिल्कुल जितने भी लोगों ने ए गेस किया है बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा, लिंग्विस्ट कहलाता है, यानी कि जिसको बहुत सारी भाषाएं आती हों, बहुत सारी भाषाओं का ज्ञान हो, ना सिर्फ ज्ञान हो बल्कि अच्छे से ज्ञान हो, मतलब कि वो इसमें स्किल्ड हो, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। एक बार मैं आपको रिमाइंड करा दूं कि Exam Dose चैनल पे भी क्लासेस जारी हैं, चल रही हैं। पर्यावरण के हम प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चंस हैं वो इस वक्त यहाँ पे देख रहे हैं। LearningNeed पे भी पर्यावरण की क्लास शाम पाँच बजे चल रही है, लेकिन हम थ्योरी देख रहे हैं, तो LearningNeed पे भी हम थ्योरी देख रहे हैं। क्वेश्चंस ऑलरेडी अवेलेबल हैं CTET, UPTET सभी के लिए। और Exam Dose पे हम प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस अभी इस वक्त जो है हमारा चल रहा है, करीब दस पंद्रह दिन के, दस दिन हार्डली दस दिन में कंप्लीट हो जाएंगे सारे क्वेश्चंस, चलेगा, उसको ज्वाइन प्लीज़ कर लिया करिए। बैनिश का सिनोनिम बताना है, अबैंडन, डिसमिस, फॉरसेक या इनमें से सभी। बैनिश, करेक्ट आंसर आपका ऑल ऑफ दीज हो जाएगा, बिल्कुल। अगला प्रश्न, she blank a novel all night, she has read, he has read. Read क्यों नहीं पढ़ा? रीड रेड रेड होता है क्योंकि हैज़ लगा है तो वर्ब की थर्ड फॉर्म ही यूज़ होगी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म रीड की जो होती है वो आर ई ए डी ही होती है, लेकिन पढ़ते रेड है उसे, ठीक है। तो has read, has been read, is reading, या इनमें से कोई नहीं। ध्यान दीजिएगा कि नॉवल पढ़ने की बात हो रही है कि वो नॉवल अब पढ़ रही है या पढ़ चुकी है या ये सब तो हमें नहीं पता, वो तो हम इसमें सब चूज़ कर लेंगे तब पता चलेगा। लेकिन ऑल नाइट लिखा है, सारी रात, तो क्योंकि वक्त दिया है, समय दिया है, तो यहाँ पे आपका ऑप्शन नंबर बी आ जाता है, she has been read a novel all night, ठीक है। यानी कि आपका यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस टेंस का प्रयोग कहीं किया गया है। अब यहाँ पे आप कहेंगे रीडिंग नहीं लगा है, she has been reading a novel all night, तो फिर क्योंकि यहाँ सिंस फॉर नहीं लगा है ना, तो बेसिकली आपका हैज़ बीन के साथ में रेड का इस तरह से भी प्रयोग किया जाता है। आप जब पढ़ते हैं वॉइस वगैरह तो उसमें ये चीज़ें आप देखते हैं, ठीक है। Wow how beautiful you are, underline जो वर्ड है वो क्या है? इस तरह के प्रश्न पार्ट ऑफ स्पीच से SUPERTET में हर बार पूछे गए हैं, दो बार तो हुआ ही है, दोनों बार पूछे गए हैं। प्रीपोजिशन है, इंटरजेक्शन है, एडजेक्टिव है या एडवर्ब है। Wow how beautiful you are, wow तुम कितनी खूबसूरत हो। मैटर नहीं करता, मैटर करता है कि वाओ क्या है। तो बिल्कुल वाओ जो है वो इंटरजेक्शन हो जाता है। इंटरजेक्शन ऐसे वर्ड होते हैं जो किसी भी सेंटेंस में, में क्या ऐड कर देते हैं, कोई फीलिंग ऐड कर देते हैं, इमोशंस ऐड कर देते हैं, सडन फीलिंग ऐड कर देते हैं, आश्चर्य ऐड कर देते हैं, ठीक है। तो क्या कह सकते हैं विस्मयादि सूचक शब्द जो होते हैं हिंदी में आपके, वही इंग्लिश में इंटरजेक्शन कहलाते हैं। Which tense is used to express imagination? Imagination बताने के लिए, अपनी कल्पनाओं को दर्शाने के लिए कौन से टेंस का प्रयोग किया जाता है? अच्छा प्रश्न है आज के लिए। Past tense, future tense, future continuous tense या present continuous tense. So correct answer यहाँ पे जो होगा वो हो जाता है आपका option number C, future continuous tense. इसका यूज़ किया जाता है इमेजिनेशन, जैसे कि वो आ, वो सो रही होगी, ये मेरी इमेजिनेशन है। वो लोग वहाँ बहुत एंजॉय कर रहे होंगे, ये मेरी इमेजिनेशन है। ये कौन सा टेंस है? रहा होगा, रहे होंगे, रहे होंगे, मतलब फ्यूचर कंटिन्यूअस टेंस है। बिल्कुल, तो ये बहुत ही सिंपल सी पहचान है। आप नहीं बहुत इंग्लिश आती है तो हिंदी आती है ना, हिंदी के बेस पे चलिए तो भी आपको पता चल जाएगा। लेकिन मैंने जो टेंस की क्लासेस पढ़ाई हैं, पार्ट वाइज पार्ट पढ़ाई है, उसमें आइडेंटिटी जो बताई है उसको जाके एक बार ज़रूर पढ़ लीजिएगा, बस आपका काम हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं आज का एक अच्छा क्वेश्चन।
The teacher said, look here boys, an empty vessel sounds much. Teacher ने कहा, लड़-, लड़कों देखो, यहाँ देखो, एक जो खाली बर्तन होता है वो ज़्यादा आवाज़ करता है। शायद टीचर कुछ पढ़ा रहा होगा तो वो बच्चों का ध्यान अपनी ओर आकर्षित करने के लिए उसने बोला कि बच्चों इधर देखो, और फिर अपनी बात को वो कह रहा है। इनडायरेक्ट नरेशन में इसे कैसे आप लिखेंगे? The teacher invited the attention of the boys to the fact that an empty vessel sounds much. The teacher told boys to the fact that an empty vessel sounds much. Both are correct या इनमें से कोई नहीं? फटाफट से बताइए। तो यहाँ पे क्योंकि लुक हियर भी लगा हुआ है, अटेंशन खींचा जा रहा है, ध्यान आकर्षित करके फिर उसके बाद बातों को, फैक्ट को बताया जा रहा है, डायरेक्टली नहीं बताया जा रहा है, इसलिए हम डायरेक्ट टोल्ड नहीं लगाएंगे, हम ऑप्शन नंबर ए वाला चूज़ करेंगे। The teacher invited the attention of the boys to the fact that an empty vessel sounds much, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। ओके, सो हमारा ये सेशन आज का इतना ही है। मुझे पूरी उम्मीद है आज के प्रश्न आपको पसंद आए होंगे। पसंद आए हैं तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए। इस चैनल पे अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब करके सपोर्ट कीजिए। ऑल्सो हमारा दूसरा चैनल है Exam Dose, वहाँ पे भी सपोर्ट कीजिए और लिंक सबकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, Telegram Channel, fb page सभी की, तो एक बार चेक ज़रूर करिएगा। So thanks for watching, keep studying and bye bye.